अच्छा सुनू, सब्सक्राइब करते वत ना घंटी बजा देना, ताकि जब मैं ओनलाइन हूँ, तो तुम्हारे फोन की भी घंटी नमस्कार दोस्तों, तो आज का हमारा जो अगला कोश्चन है, ठीक है, देखें, यह हमारी जो वीडियो है न, यह है Q&A सिरीज, कोश्चन आंसर की, तो आपका जो कमेंट होगा, अगर आपका कमेंट टिक होता है यहाँ पर, तो उसका सीधा आंसर हमारे वीडियो में किया जाएगा, जैसे एक बच्चे का कमेंट आता, सर कॉलेज का नाम पूरा फिल नहीं हो पा रहा है, क्या करें, सौर्ट में नेम भरने पर भी यूनिवर्सिटी, ठीक है, इसका मतलब हुआ हमारा इलाबाद यूनिवर्सिटी, ठीक है, तो कुछ कॉलेज का नाम भी जैसे बहुत बड़ा होता है, तो उसको आप सौर्ट कट में लिख सकते हैं, पहले पहले अच्छर का, रखें यहाँ पर कर दीजे, कि ताके राम से जाएं, और डॉट यहाँ पर आपका ऐसे ले नहीं रहा होगा, ठीक है, तो इस हिसाब से आपको फिल करिएगा, कोई दिक्कत नहीं हो, ठीक है, तो आपका जो कुश्चन है कि सौर्ट में नेम अगर भरते हैं, तो ले सकते हैं कि नहीं, बिलकुल, सौर्ट में आपका ना इम्पोर्टेंट होते हैं यहाँ पर जो होता है, यहाँ पर होता है टोटल नमबर, टोटल में से कितना, ठीक है, क्योंकि आपका हाई स्कूल, इंटर और ग्रेजवेशन के बेस पर आपकी मेरिट बनती है, और उसके बाद जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है, तो वह होता है आपका data worth, आपका domain style, UP के हैं कि other state के हैं, category क्या है, क्योंकि category की हिसाब से आपको आरचषड मिलता है, उस हिसाब से आपको सरकारी या private college मिलता है, ठीक है, तो क्या-क्या important है, वो ज्यादा ध्यान में आपको रखना है, ना कि आपको college का नाम उतना important है, हाँ, important ह गलत नहीं लिखना, shortcut लिख सकते हैं, ठीक है, जैसे कुछ school के नाम होता, सरस्वती विद्या मंदिर, तो वहाँ पर S, सरस्वती, V से विद्या, M से मंदिर, SVM करके आप shortcut बना लेते हैं, ठीक है, तो ऐसे school होते हैं, तो ध्यान रखिएगा, बाकी चलिए, all the best, और आपका comment नेक्स्ट जो रहेगा, उसका हम नेक्स्ट वीडियो में अंतर करेंगे, फिर मिलते हैं,